क्वेश्चन नंबर तीन देखा जाए क्या है? कह रहे sine A is equal three by four. हाँ यहाँ क्वेश्चन कुछ सिखाएगा हम लोगों को। Sine A is equal three by four, ठीक है। डायग्राम वगैरह कुछ नहीं दिया, बोला sine A is equal three by four तो कॉस ए और टेन ए का मान परिकलित करो। तो कॉस ए का मान बताइए और फिर टेन ए का मान भी बताइए। यहाँ अच्छी बात यह है कि थीटा चेंज नहीं कर रहा है, यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए है, ठीक है। मतलब इसके लिए जो लंब आधार कर्ण होगा, इसके लिए भी वही लंब आधार कर्ण होगा, इसके लिए भी वही लंब आधार कर्ण होगा, ठीक है। इस बात का गौर करना, पहली बात। दूसरी बात क्या है, दूसरी बात क्या है, दूसरी बात यह है कि साइन ए अगर दिया है तो साइन ए बराबर हम क्या जानते हैं, क्या होता है बताओ? पी बाई एच, यानी लंब बटा कर्ण। क्या जानते हैं? लंब बटा कर्ण। और ये कितना दिया है, इसका मान दिया है तीन बटा चार, ऐसा कुछ, ठीक है। तो साइन जो होता है ना वो लंब और कर्ण का रेशियो होता है। तो हो सकता है लंब तीन इकाई हो, तीन मात्रक हो, और कर्ण कितना हो, चार मात्रक हो, ये पॉसिबल है। या हो सकता है कि इनमें से कुछ कटा भी हो, ठीक है, क्योंकि रेशियो है। तीन बटा चार जो है साइन जो है वो लंब और कर्ण का अनुपात होता है। तो हो सकता है कि लंब तीन हो और कर्ण चार हो, ये पॉसिबल भी है। या ऐसा भी हो सकता है कि लंब कुछ अलग हो और कर्ण कुछ अलग हो और उसका रेशियो निकालने पे तीन बटा चार आ गया हो। आई बात समझ में? ये ध्यान रखना। तो इसको बनाने के अपने अपने तरीके हैं। बच्चे ज़्यादा प्रेफर करते हैं या ज़्यादा उनकी इच्छा रहती है कि सर लंब सीधे मान लो कितना, कि माना लंब को सीधे वो मान लेते हैं तीन, तो जब मान रहे हो ना तो एक्चुअली जो है सो कि ये तीन, लेकिन एनसीईआरटी ने क्या करा, इसमें के से मल्टीप्लाई करा। के से क्यों मल्टीप्लाई करा? क्योंकि देखो हो सकता है ना कि इन दोनों में से कुछ कटा हो, क्योंकि ये रेशियो है, तो अगर कुछ कटा होगा तो जो इसमें से कटा होगा वही नीचे से भी कटा होगा, है कि नहीं। जैसे मान लो मैं एक बात एक बात बताता हूँ कि जैसे मान लो कि छह तुम्हारा किसी समकोण त्रिभुज में लंब है और उसका जो कर्ण है वो तुम्हारा आठ है, तो अगर उसमें तुम साइन थीटा निकालोगे तो लंब बटा कर्ण करोगे छह बटा आठ, तो कट के कितना आएगा, तीन बटा चार ही तो आएगा, क्योंकि वो तो तुम काट दोगे जो कॉमन होगा। इसमें भी दो था, इसमें भी दो था, वो तुम काट दिया गया तीन बटा चार, तो तुमको थोड़ी पता चलेगा कि तीन बटा चार से लंब तीन ही, लंब तीन ही था। यहाँ दिखने से आपको तीन दिख रहा है, लेकिन लंब तो वहाँ छह था, कर्ण वहां पे आठ था। लेकिन जब साइन थीटा निकालोगे तो इसका रेशियो निकालोगे लंब बटा कर्ण करके, तो जो कॉमन होगा तो कट जाएगा। तो एक्चुअल में जो साइन ए बराबर तीन बटा चार दिया है वो लंब और कर्ण का अनुपात है, लंब और कर्ण का रेशियो है। तो अगर ये लंब और कर्ण का रेशियो है तो हो सकता है दोनों में से कुछ कटा हो, लेकिन जो भी कटा होगा दोनों में कॉमन होगा, तो उसको हम यहाँ पे कुछ मान लेते हैं और उसको कहते हैं अनुपातिक गुणांक, रेशियो कोफिशिएंट। क्या कहते हैं? रेशियो कोफिशिएंट। तो उसको क्या मान लेते हैं, एनसीईआरटी के मानता है और मल्टीप्लाई कर देता है। तो माना लंब बराबर थ्री के, या कई सारे बच्चे एक्स भी कर लेते हैं, थ्री एक्स कर लेते हैं, एवं कर्ण।
बराबर फोर के, ऐसा कुछ। थ्री में भी के से मल्टीप्लाई कर दिया गया, फोर में भी के से मल्टीप्लाई कर दिया गया। अब देखो लंब थ्री के है, कर्ण फोर के है, तो दो पता चल गया ना। तो जब लंब और कर्ण पता हो तो आधार तो निकल ही जाएगा। कहाँ से? पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय हमेशा आपको हेल्प करता है कहाँ पे? तीन चीज होता है, लंब, आधार, कर्ण। तो दो चीज कोई भी पता हो तीसरा आराम से निकाल के दे देगा वो, ठीक है। और अच्छी बात है कि यहाँ पे दो चीज पता है, तो क्या निकालना है बताओ? यहाँ पे निकालना है आधार। क्या निकालना है? आधार। तो आधार का स्क्वायर बराबर मैं सीधे लिखता हूँ ऐसा कि कर्ण का स्क्वायर में से अगर लंब का स्क्वायर घटा लोगे तो मिल जाएगा। ये देखो माइनस में जाएगा तो प्लस में, कहोगे सर ये कहाँ से आ गया? अरे भाई टेंशन ना लो, ये माइनस में जाएगा तो प्लस में। तो फॉर्मूला तो ये होता है ना, कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर, इधर प्लस में आएगा तो इधर वाला प्लस वाला उधर माइनस में भेज दिया बस, और कुछ नहीं, जादू नहीं है, बस आसान है। तो आधार का स्क्वायर, तो आधार तो निकालना है ना हमें, तो चलो आधार का स्क्वायर, कर्ण कितना है? चार, चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, के का स्क्वायर के स्क्वायर माइनस लंब कितना है? तीन, तीन का स्क्वायर नौ और के का स्क्वायर के स्क्वायर। तो चलो आधार का स्क्वायर सोलह के स्क्वायर में से नौ के स्क्वायर घटाओगे तो कितना आएगा? सात के स्क्वायर। और इधर जो स्क्वायर रहेगा ना इधर रूट में भेज दो, तो के स्क्वायर का वर्गमूल के तो निकल जाएगा लेकिन सात नहीं निकलेगा तो ये रूट में ही रहेगा। आई बात समझ में? इस तरह से हो गया। अब अगर तुमको आधार, लंब और कर्ण मिल गया तो कुछ मत करो, कुछ मत करो मतलब करो। कॉस ए निकालना है, टेन ए निकालना है, करो क्या कि कॉस ए चाहिए। तो कॉस क्या होता है बताओ? कॉस क्या होता है? आधार बटा कर्ण। और मैंने क्या बोला था कि अगर यहाँ पे ए है, यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए है, तो कोण अगर बराबर है तो लंब आधार कर्ण सबके लिए बराबर होगा। तो कॉस क्या होता है? आधार बटा कर्ण, आधार बटा कर्ण। तो जो आधार उसके लिए निकालो वही यहाँ पे हो जाएगा। तो कर लो, आधार कितना निकाले हो? के रूट सेवन, और कर्ण कहाँ है? कर्ण है फोर के, तो के से के कैंसिल हो जाएगा। अब जो यहाँ पे के से के कैंसिल हो गया, बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको प्रेफर नहीं करते हैं कि सर नहीं भी लेंगे तो चलेगा, तो कोई दिक्कत नहीं, नहीं भी लेगा तो चलेगा, उसको उतना भी यूनिट मान लेते। जैसे लंब सीधे बोलते तीन है, कर्ण सीधे बोलते चार है, ये के नहीं भी लेते वैसे ही सॉल्व करते, ये प्रोसेस करते, आंसर यही आता है, टेंशन वाली बात नहीं है। तो बहुत सारे स्टूडेंट इसको प्रेफर करते हैं, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चन में इसको लेना पड़ता है, तब जाके वो सॉल्व होगा, वरना गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, मतलब सही तरीका यही है। चलो तो कॉस आ गया, एक और निकालना है कौन सा? टेन है। तो टेन क्या होता है? लंब बटा आधार। अच्छा लंब बटा आधार होता है सर। लंब कितना है सर? देखिए तो कहीं दिख रहा है? हाँ दिख रहा है थ्री के। आधार कितना दिख रहा है सर? आधार यहाँ पे है ना के रूट सेवन, के से के कैंसिल, तो थ्री बाई रूट सेवन आ गया आंसर।